हाई फ्रेंड्स थैंक्यू वर वाचेंग दोस्तो हर कोई चाहता है कि उसके चारों तरफ उसके परिवार में और उसके जियून में खुशहाली बनी रहे और उसके खुशहाली को बनाए रखने में आपकी सुबह का क्या रोल होता है यदि आप जानना चाते हैं तो ये वीडियो अंत तक देखी यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को जरूर दबाएं तक हमारी हर लेटेस्ट व्यू आप तक पहुंच पाएं हर रोज के सुबह की सुबहात ही डिसाइड करती है कि आपका जीवन कैसा होगा और ये सुबह की सुबहात ही आपके जीवन को एक नया प्रोग्राम देती है दोस्तों ये programming दो तरह के होते हैं एक होता है negative programming एक होता है positive programming दोस्तों आपने बहुत से लोगों को देखा होगा जो शुपय की शुरुवात ही एक dull face से करते हैं उनके चेहरों पे हमेशिया कुछ tension, कुछ frustration और कुछ unresolved issues नजर आते हैं वो हमेशिया अपने आपको unresolved issues में, frustration में और tension में उलजाए रखते हैं जिसकी वज़े से उनका energy level बहुत down हो जाता है और उनका प्रिवार के साथ में भी behave बहुत change हो जाता है आप देखते होंगे सुबह चगाते समय, morning में किस तरह से react करते हैं वो कहते हैं कितने लापरवा हो तुम, late हो जाओगे कोई कहते हैं अभी तो क्यों सो रहे हो तुम कुछ लोग कहते हैं कि सुबह होगी, tension सुरू होगी, मेरे लिए कितना सारा काम पढ़ा होया चारो तरह तुम्हें क्या पता कि मुझे पे कितना pressure है आ दिया, वो सुबह सुबह ही एक negative state of mind में रहते हैं और अपने mind को tune कर देते हैं negative feeling से, negative emotion से जहां रात भर में आपकी body ने आपके hormones को एक level पिलाया था जिसमें आप सुबह सुबह आपकी body ने regain करके energy level को बढ़ाया था जहां आपके mind ने आपको relax करके press किया था कि आप अपने आपको और productive और creative और सक्सम बना पाएं दोस्तों सुबह सुबह की ये negativity आपके प्रिवार पे असर डालती है और आपके state of mind पे असर डालती है जिस loss को आप पूरे दिन में बहुत मुश्किल से रिकूट कर पाते हैं से कहा जा सकता है कि छोटी सी गलती से बड़ा नुक्षान आप कर ले दे इसलिए अपने सुबह की शुरुआत को एक सफल वो पोजेटिव बनाइए पोजेटिव state of mind में होते हैं तो आप जब उठते हैं तो आपके चेरे पे भाव भीनी smile होती है आपके विचारों में एक gratitude होता है जो भी चीज़ें आपके पास हैं उनके परती और ऐसा अकसर ज्यादा तर लोग नहीं करते हैं और जब आप इस तरही की energy के साथ उठोगे आप कुछ stretching करोगे कुछ smile करोगे अपने चेरे पे तो वो और एनरजाइज करेगी जो वेक्ति positive energy के साथ उठते हैं stretch करते हैं और smile करते हैं सुबह सुबह तो किस तरह अपने परिवार के साथ अपने love ones के साथ react करते हैं कि जैसे अपने बच्चे को अगर उसको उठाना है तो बड़े प्यार से उसको हैंडल करता है कि देखो नई सुबह हुई है नया सूरी आपके लिए बेंट कर रहा है आपको देखना चाह रहा है तो बाहर कुछ पक्सी आये हैं आपसे मिलने के लिए और इस तरह अपने बेबी को अपने बच्चे को उठाते हैं जरा सोचेगा उस बच्चे के दिन की सुरुवात कितनी बहत्रीन होगी ग्रेटिटूड में रहना सीखे अपने प्रिवार के लिए इस सोसाइटी के लिए और इस स्रस्टी के लिए जिन्होंने आपको एक नया दिन और के साथ आपका माइंड ट्यून होगा तो आपके अंदर होगा कॉन्फिडेंस, हैपिनेस, ज्वार, पीस, लब दोस्तो नूरू लिंग्रिस्टिक प्रोग्रामिंग में इससे रिसोर्श फूर स्टेट कहा गया है तो यूटलाइज यूर रिसोर्श इंप्रोव यूर प्रोड़क्टिविटी एंड मेक ए पोजिटिव स्टेट अप माइंड दोस्तो आपका स्टेट अप माइंड आपके थोट्स को एफेक्ट करता है और आपके थोट्स आपका बहवियर दिजाइग करते हैं और आपका आपके एक्शन डिजाइग करते हैं और आपका एक्शन आपके लिए रिजल्ट डिसाइड करता है और यह रिजल्ट फिर आपके एक स्टेट ऑफ माइंड प्रोड़क्ट करता है और यह स्टेट ऑफ माइंड फिर आपका बिहवियर डिसाइड करता है और यह बिहवियर आ और प्रोडेक्टिव और प्रोडेक्टिव होते चले जाते हैं तो दोस्तो इसलिए हमेशा सुबह की शुरुआत एक बहतरी मुस्कान के साथ में एक positive state of mind के साथ में कीजिएगा मैं आसा करता हूँ आप इन चीजों पर इंप्लिमेंट करेंगे और उन नेगेटिव चीजों जो अपने चारो तरफ सुबह सुबह मैसूश करते हैं उन पर और कम करना चाहेंगे और आपने जिवन में एक नई खुसी की लहर दोडाएंगे दोस्तों comment box में ये जरूर comments कीजिएगा कि इस वीडियो को देखने के बाद में आपके घर में सुबह सुबह होने वाले किस बात को आपने उपज़ो किया और उसको positive रूप में change किया ये comment box जरूर बताएं जब आप इस चीज़ो comment box में लिखेंगे तो ये assist करेगा समाज के बहुत से लोगों को उनके साथ भी ऐसा हो रहा है तो यदि उसको change करते हैं उनके जीमन में किस तरह का परिवर्तन आ सकता है और दोस्तों इस वीडियो को अपने friends के साथ अपने parents के साथ अपने relatives के साथ और अपने family members के साथ जरूर share करें ताकि वो भी इस वीडियो को देखें और अपने सुबह की शुरूत एक बहतरिन तर सद्धी बनी रहे दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा comment box में लिखें इस वीडियो को like करना और share करना ना भूले यदि आप नए है तो इससे subscribe कीजिएगा और बैल आइकन को जरूर दबाएगा जय हिंद जय भारत